प्रिय Hindi मित्रों, नमस्कार। HightechHindi परिवार में आपका स्वागत है। एक नए महत्वपूर्ण और ज़रूरी वीडियो के साथ आज हम पुनः उपस्थित हैं। अंतिम रिवीजन हिंदी साहित्य अति महत्वपूर्ण प्रश्नों की श्रृंखला चल रही है और उसके अंतर्गत प्रतिदिन हम आपके लिए कुछ नए प्रश्न लेकर के आते हैं। बहुत महत्वपूर्ण और परीक्षोपयोगी प्रश्न होते हैं और उम्मीद करते हैं हम कि इनकी तैयारी अगर आपकी होगी तो आप परीक्षा में निश्चित रूप से बेहतर करेंगे। बहुत थोड़े प्रश्न लेकिन बहुत ज़रूरी प्रश्न। आज Hindi दिवस है। आप सभी मित्रों को Hindi दिवस की हार्दिक शुभकामनाएं। और साथ ही साथ हम एक बात कहना चाहेंगे कि आप अपने व्यवहारिक जीवन में, अपने दैनंदिन जीवन में Hindi का खूब प्रयोग करें और साथ ही साथ हिंदी साहित्य पढ़ने को लेकर के आत्मविश्वास का भाव अपने अंदर जागृत करें। आइए आज के कुछ महत्वपूर्ण प्रश्न देखते हैं। आज का पहला प्रश्न है, Hindi को राष्ट्रभाषा बनाने का सर्वप्रथम विचार किस राज्य से हुआ? प्रश्न है, Hindi को राष्ट्रभाषा बनाने का विचार सर्वप्रथम किस राज्य से हुआ? जी हाँ, बंगाल से Hindi को राष्ट्रभाषा बनाने का विचार सर्वप्रथम हुआ था। Hindi, हिंदू, हिंदुस्तान का नारा किसने दिया था? प्रताप नारायण मिश्र ने दिया था। किसने दिया था? प्रताप नारायण मिश्र, जिन्होंने ब्राह्मण नाम के पत्र का संपादन किया था और जिनका संबंध भारतेंदु युग से है, उन्होंने नारा दिया था Hindi, हिंदू, हिंदुस्तान। सहभाषा के रूप में, सहभाषा के रूप में Hindi को किन-किन राज्यों ने घोषित किया है? सहभाषा से आशय यह है कि एक भाषा उनकी अपनी क्षेत्रीय भाषा है और उसके बाद दूसरी भाषा के रूप में उन्होंने Hindi को अंगीकार किया है। जैसे पंजाब राज्य की क्षेत्रीय भाषा और मातृभाषा है पंजाबी, महाराष्ट्र की मराठी और गुजरात की गुजराती। लेकिन इसके अलावा इन तीन राज्यों ने Hindi को सहभाषा के रूप में घोषित किया है। अगला प्रश्न है, Hindi भारत की राजभाषा कब बनी? 14 सितंबर उन्नीस सौ उनचास ईस्वी। 14 सितंबर उन्नीस सौ उनचास ईस्वी को Hindi भारत की राजभाषा बनी और इसीलिए इस तिथि को Hindi दिवस के रूप में मनाया जाता है। विश्व Hindi दिवस किस तिथि को मनाया जाता है? विश्व Hindi दिवस 10 जनवरी को मनाया जाता है। 10 जनवरी को मनाया जाता है। संयुक्त राष्ट्र संघ ने इस तिथि को घोषित किया है। आपको कमेंट करके हमें बताना है कि किस तिथि को जो है, किस वर्ष 10 जनवरी घोषित की गई विश्व Hindi दिवस के रूप में। आ की बारह खड़ी का प्रयोग कहाँ हुआ सर्वप्रथम, ये है प्रश्न है। आ की बारह खड़ी जिसे सावरकर बंधुओं ने दिया था, उस आ की बारह खड़ी का सर्वप्रथम प्रयोग कहाँ हुआ? महात्मा गांधी जी के द्वारा निकाले जाने वाले पत्र हरिजन सेवक में सर्वप्रथम आ की बारह खड़ी का प्रयोग हुआ था। अगला प्रश्न है, राष्ट्रभाषा की पहचान के महत्वपूर्ण तत्व कौन से हैं? राष्ट्रभाषा और राजभाषा में बहुत बुनियादी फर्क है। लोक व्यवहार में प्रयोग होने वाली भाषा राष्ट्रभाषा है। अनौपचारिक शब्द भंडार, गैर पारिभाषिक शब्द भंडार, अनिश्चित शब्द भंडार जिसका होता है वह राष्ट्रभाषा होती है। सांस्कृतिक प्रयोगों के लिए प्रयोग की जाने वाली भाषा, सांस्कृतिक प्रयोगों के लिए व्यवहार में लाई जाने वाली भाषा राष्ट्रभाषा होती है। साहित्यिक काव्य भाषा और गद्य लेखन के लिए जो भाषा प्रयोग की जाती है वह राष्ट्रभाषा होती है। राष्ट्रभाषा परिवर्तनीय होती है, जबकि जो राजभाषा होती है वह अपरिवर्तनीय होती है, वह पारिभाषिक होती है, उसका निश्चित शब्द भंडार होता है, वह राजभाषा के कार्यों में, वह राजकीय कार्यों में प्रयोग की जाती है और एक औपचारिक भाषा होती है। यह अंतर है राजभाषा और राष्ट्रभाषा में। संविधान के किस भाग में राजभाषा का शीर्षक है? भाग सत्रह में। पाँच, छः और सत्रह में संविधान में राजभाषा संबंधी उपबंध हैं, जिसमें राजभाषा शीर्षक है भाग सत्रह में। पंद्रह वर्ष बाद अंग्रेजी खत्म करने का प्रावधान किस अनुच्छेद में किया गया था? अनुच्छेद 120 दो। संविधान सभा में राजभाषा संबंधी प्रस्ताव किसने पारित किया? गोपाल स्वामी अय्यंगर ने संविधान सभा में राजभाषा संबंधी प्रस्ताव पारित किया था। राष्ट्रभाषा सम्मेलन कांग्रेस के किस किस अधिवेशन में हुए? आपको कमेंट करके बताना है कि ये अधिवेशन जो थे किन किन वर्षों में हुए थे। फैजपुर अधिवेशन और हरिपुरा अधिवेशन, ये दो कांग्रेस के ऐसे अधिवेशन थे जहां राष्ट्रभाषा से संबंधित सम्मेलन हुए थे। आपको कमेंट करके बताना है कि फैजपुर अधिवेशन और हरिपुरा अधिवेशन किस वर्ष हुए थे। यदि आपको जानकारी नहीं है तो आपको HightechHindi के द्वारा बनाए गए राजभाषा पर केंद्रित वीडियो को देखना चाहिए। बहुत महत्वपूर्ण वीडियो है, 40 मिनट का वीडियो है, जिसमें राजभाषा पर बनने वाले अधिकतम प्रश्नों पर हमने बात की है। एक एक तथ्य और एक एक बिंदु पर हमने क्रमशः बात की है। आज का प्रश्न है, हम उम्मीद करते हैं कि आप कमेंट बॉक्स में इसका उत्तर देंगे। प्रयास बहुत महत्वपूर्ण है। आप जितने भी प्रश्न लिख देंगे, जितने भी उत्तर लिख देंगे कमेंट बॉक्स में, वे हमेशा के लिए याद हो जाएंगे। इसलिए आप अपना सर्वोत्तम देने का प्रयास करिए। कौन क्या कह रहा कर रहा है, इससे ज़्यादा महत्वपूर्ण है कि आप क्या कर रहे हैं। सत्ताईसवें संविधान संशोधन में किस भाषा को जोड़ा गया, ये आपको कमेंट करके बताना है। आज का प्रश्न है, सिंधी, संथाली, डोगरी या बोडो, कौन सी भाषा है जिसे सत्ताईसवें संविधान संशोधन में जोड़ा गया था? जी हाँ, ये कमेंट करके आप हमें बताएंगे। तो यह रहा आज का वीडियो। अगला वीडियो लेकर हम अगले दिन मिलते हैं। तब तक के लिए।